Hello guys, how are you all? I hope you are all fit and fine at home. मैं हूं Karan Bhatt और मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार और आप सबका हार्दिक स्वागत है। Guys, standard twelfth Gujarat board के OCM सब्जेक्ट जो था उसके chapter number two that is principles of management की हम लोग बात कर रहे थे। पर्टिकुलरली इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं thoughts of behaviour related theory and thoughts of modern management के बारे में। ठीक है, आई होप आप सबको ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगा। And let's begin guys. Guys, ये जो thought related behaviour, thought related of behaviour analysis जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट और आप कह सकते हो कि मॉडर्न कंसेप्ट है। यहाँ पे क्या होता है कि आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा कि भाई management is an art of getting work from others. ये डेफिनेशन है कि भाई management हम किसे कहते हैं। तो management हम लोग कहते हैं कि भाई प्रोफेसर उर्विक करके एक इंसान थे, उन्होंने कहा था कि भाई you manage your man, your man will manage rest of all. मतलब कि आपको आपके जो भी लेबर्स है या जो भी एम्प्लॉय है उन्हें ही संभालना है, बाकी आगे का काम आपके एम्प्लॉयज़ करेंगे आपके लिए। ठीक है, तो यही चीज़ यहाँ पे इस पर्टिकुलर थियरी में फोकस की जाती है कि भाई एम्प्लॉय जो है वो एक ना एक पर्सन है। ठीक है, क्योंकि जो भी इंसान यू पर्टिकुलर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा है वो एक पर्सन है, वो एज अ लिविंग बीइंग है। अब लिविंग बीइंग होगा तो उसके कुछ रिलेशंस होंगे, उनकी कुछ फीलिंग्स होगी, उनके कुछ इमोशंस होंगे, ठीक है, उनका कुछ बिहेवियर होगा, वो कॉज एंड इफेक्ट वाला रिलेशनशिप होगा उनमें। तो इसी के बेसिस पे, इसी के human relations and human behaviour के बेसिस पे एक पूरी थियरी पैदा हुई, पूरी थियरी का कंसेप्ट एक नया मार्केट में आया, जिसे हम लोग कहते हैं THOUGHTS OF BEHAVIOUR SCIENCE या तो फिर बिहेवियर, ह्यूमन बिहेवियर आप कह सकते हो। इसमें ये ह्यूमन बिहेवियर में पर्टिकुलरली किस पे ज़्यादा फोकस किया जाता है? एक तो job satisfaction, increasing efficiency of employee by using psychological observations, concept like interhuman relation, motivation, leadership, informal uh, information communication process, disposal of industrial disputes वगैरह वगैरह चीज़ें जो है वो इस पर्टिकुलर थियरी में आपको देखने को मिलती है। मैं आपको दिखा दूँ एक बार जॉब सेटिस्फेक्शन कैसे है। अब कोई भी एक कोरोना की ये सिचुएशंस चल रही है, आप देख लो, कोई भी एक ऑर्गेनाइजेशन के उठा को देख लो, उन्होंने अपने स्टाफ को रिड्यूस किया ही होगा, बहुत सारे लोगों को निकाल दिया होगा अपने जॉब में से, फिफ्टी परसेंट स्टाफ कर दिया होगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जो लोगों को अपने ऑर्गेनाइजेशन के प्रति भरोसा था कि कुछ भी हो जाए ये ऑर्गेनाइजेशन मुझे नहीं छोड़ेगा, ये टूट गया, जॉब सेटिस्फेक्शन नहीं मिला। यही चीज़ अगर आप टाटा के एम्प्लॉयज़ को पूछोगे तो टाटा का एम्प्लॉय यह कहेगा कि भाई मुझे जॉब सेटिस्फेक्शन है, मेरी जॉब सिक्योरिटी है यहाँ पे, ठीक है, मैं जो काम कर रहा हूँ उसमें मैं सेटिस्फाइड हूँ। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि टाटा वाले अपने जो भी एम्प्लॉयज़ है उनको इतने बेहतर तरीके से ट्रीट करते हैं। अगर आप एक बार टाटा में जाते हो तो जब आपकी रिटायरमेंट की एज होता है साठ से सत्तर साल के आप हो जाते हो, तब तक वो आपको बहुत ही इज्जतदार तरीके से डील करते हैं, बहुत ही अच्छे वे में आपको डील करते हैं, कभी आपको सामने से नहीं निकाल देंगे। आप रिज़ाइन करने के जाना चाहते हो तो दूसरी बात है, लेकिन कभी वो आपको सामने से नहीं निकालते।
कोरोना के टाइम पीरियड में भी आपने नहीं सुना होगा कि भाई टीसीएस जैसी जो बड़ी बड़ी कंसल्टेंसी सर्विसेज है उन्होंने किसी को निकाला हो। क्यों? क्योंकि वो टाटा ग्रुप के मेंबर्स हैं, ठीक है। तो उनके लोगों को जॉब सेटिस्फेक्शन होगा, साथ साथ जॉब सिक्योरिटी भी प्रोवाइड होगी। उसके उसके अलावा ह्यूमन रिलेट रिलेशंस, जहाँ कहीं भी स्टाफ होगा वहाँ पे दोस्त बने होंगे, आ, कोई कोई लोगों की शादी होगी होगी उसमें से, ठीक है, तो ह्यूमन रिलेशंस बने होंगे। मोटिवेशन, वहाँ के जो लीडर्स होंगे वो डेफिनेटली हमेशा अपने स्टाफ को मोटिवेट करते रहेंगे। कम्युनिकेशन बहुत ही अच्छे वे में चल रहा होगा, सुपीरियर ने जो कहा वो ईजिली नीचे जो मैसेज है वो पहुँच गया होगा। इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स अगर कुछ आ जाते हैं तो वो भी वेरी इजीली क्लियर यहाँ पे हो सकते हैं, वेरी इजीली डिस्पोज हो सकते हैं, ठीक है। और इसी वजह से, क्योंकि ये एक पूरा साइकोलॉजिकल अप्रोच है ह्यूमन रिलेशन का, ह्यूमन बिहेवियर जो है वो पूरा का पूरा एक साइकोलॉजिकल अप्रोच है, उसी की वजह से हम इसे कह सकते हैं कि भाई हमें इसे निगलेक्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर हम लोग इसे निगलेक्ट करते हैं, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है कि भाई बहुत बारी ये इंडस्ट्रीज़ में निगलेक्ट किया जाता है साइकोलॉजिकल बिहेवियर, लेकिन अगर हम लोग हमारे ह्यूमन एम्प्लॉयज़ जो है उनका अगर हम लोग साइकोलॉजिकल बिहेवियर हम अगर हम लोग चेक करने में या उसे स्टडी करने में फेल हो जाते हैं तो ये हमारे ऑर्गेनाइजेशन की फेलियर होगी, ठीक है। और इसी की वजह से आपको अगर आप फ्यूचर में कोई भी आप बिजनेस करना चाहते हो तो आपके ह्यूमन रिलेशंस, आपके स्टाफ के रिलेशंस, उसके जो भी बिहेवियर है उसे कभी भी निगलेक्ट मत कीजिएगा, ठीक है। ये चीज़ हमें इस पर्टिकुलर थियरी में दिखाई देती है, ठीक है। और यहाँ पे बात की गई है कि कोई राइटर्स ने, कुछ गुरुज ने ऐसा कहा है कि human relations can not be maintained at the cost of productivity. मतलब ये भी सही है, ठीक है। ये कैसे सही है मैं आपको बताऊं। अब इंडस्ट्री चल रही है, वहाँ पे दो लोग काम कर रहे हैं, वो दोनों के दोनों दोस्त हैं, तो वो क्या करेंगे, चलना है तू मेरा काम कर ले, मैं तेरा काम कर लेता हूँ, ठीक है। इसमें जो एक्सपर्टाइज थी उन लोगों की वो चली जाती है। फिर कहते हैं चल यार आज चाय पाए चाय पानी पीने जाते हैं, पाँच दस मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, चल वॉशरूम साथ में जाते हैं। तो ये जो टाइम एंड मोशन स्टडीज़ थे जो हम लोगों ने ऊपर डिस्कस किए थे क्लासिकल थियरी में, वो यहाँ पे आपको कुछ कनेक्ट करते हुए लगा ही दे रहा है, ठीक है, कि प्रोडक्टिविटी जो है वो कम हो जाएगी। जहाँ पे स्टाफ जो है वो प्रोफेशनल में से पर्सनल रिलेशंस पे आ जाएंगे, वहाँ पे आपकी ऑर्गेनाइजेशन की प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी। और यही एक सबसे बड़ी लिमिटेशन है इस particular thought of behaviour, human behaviour की, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं THOUGHTS OF MODERN MANAGEMENT की। modern management में आपको पता है कि भाई आज 1960 के बाद, 1960s के बाद जो है वो इंडस्ट्री में, इंडस्ट्री के फॉर्मेट में, उनके साइज़ में एक बहुत ही बड़े लेवल का ड्रास्टिक चेंज आया। हम लोगों ने कभी सोचा भी नहीं था कि मॉडर्न इंडस्ट्री इतनी आगे तक बढ़ जाएगी, ठीक है।
यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे management को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस देने को लगे, क्योंकि जितना ज़्यादा आप लोग management करोगे उतना ही ज़्यादा आपकी सक्सेस के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। अब ऐसे में एक बिजनेस यूनिट कोई स्पेशल इंसान को, स्पेशल प्रोफेशनल को, जो आप कहते हैं एमबीए, ठीक है, masters of business manage administrations, वो जो मैनेजर्स होते हैं उन लोगों का एक नया वर्ग या उन लोगों का एक नया क्लास यहाँ पे इमर्ज होता है, जिसे हम लोग कहते हैं मैनेजर्स ऑफ मॉडर्न टाइम्स, ठीक है। यहाँ पे इस पर्टिकुलर थॉट में psychology, social studies, statistic, mathematics, computer, information technology, सारे के सारे मॉडर्न मीन्स का यहाँ पे यूज़ किया जाता है, ठीक है। साइकोलॉजी यहाँ पे तो यूज़ होता ही है, social studies, statistic, mathematics, computer, IT, सारी चीज़ों का मिला के यहाँ पे management होता है। और आप देखो कि इतना सटीक, इतना सचोट management हो रहा है, तो आपके जो भी फ्रूट्स मिलने वाले हैं इसमें से, जो भी आपका सक्सेस मिलने वाला है इस ऑर्गेनाइजेशन में रह के काम करके management में, वो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट सटीक मिलेगा, ठीक है। और ये जो मॉडर्न theory है, modern management का थॉट है, वो उसके जो प्रमोटर्स कौन कौन है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे कून्स और डोनेल, जॉर्ज आर टेरी, फिर यहाँ पे Peter Drucker, William Ouchi and C C K Prahalad. ये जो पांच लोगों का यहाँ पे मेंशन किया गया, उसमें से आप कोई भी दो का नाम याद रख सकते हो। पीटर एफ ड्रकर का नाम याद रखना नेसेसिटी है, क्योंकि वो बहुत ही बड़ा नाम है इस modern management के थॉट को आगे पहुंचाने में, ठीक है। तो I hope guys आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, बहुत सारा नॉलेज भी मिला होगा, क्योंकि हमने बहुत अच्छी तरीके से डिस्कस किया है। तो एक बार प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अगर बहुत अच्छा लगे तो आप कमेंट भी कर सकते हो। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप साइड में लगे बेल आइकन को दबा सकते हो। और आपको पता है कि हमारे बहुत सारे अच्छे वीडियोज़ भी आपको इस पर्टिकुलर चैनल पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। मिलते हैं अगले सेशन में एक नए टॉपिक के साथ, और तब तक के लिए जय हिंद।